नमश्कार दोस्तों फिर से स्वागत आपका एक नए वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आपको पताने वाली हूँ अगर आपके पास Moto G30 बने है या फिर G-Series का कोई और मॉडल है तो यहाँ पे आप Google Photos का Backup कैसे बना सकते हैं आपका यहाँ पे Google Photos तो है लेकिन यहाँ पे Backup कैसे Create करना है तो इसके लिए आप चल जाएंगे Google Photos पे और यहाँ पे आपको ऐसे चले जाना है 3.ड़ पे और यहाँ पे स्टैप से Option देखने को मिल जाएगा आप नॉर्मली यहाँ पे Library पे चले जाएंगे यह स्क्रीन शॉर्ट वाला सेक्शन खुला हुआ है आप यहाँ पे Google Photos पे चले जाएंगे अब नॉर्मली इस पे आपको चले जाना है और यहाँ पे जाने के बाद इस टैप से Option देखने को मिलेगा तो यहाँ पे आप इस पे क्लिक करेंगे और बैक अप सैटिंग को इनेबल कर देंगे ठीक है तो यहाँ पे आपका बैक अप बनना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे अभी 2% है 15GB आपको फ्री मिलता है यहाँ पे देख सकते हैं 15GB तक आप यहाँ पे बैक अप बना सकते हैं फ्री में और वरना बाकी आपको पर्चेस करना पड़ता है तो बैक अप यहाँ पे मैंने इनेबल कर दिया है अब यहाँ पे हम बैक कर देंगे कुछ नहीं करना है आपकी जितनी भी फोटोज हैं वो आपकी यहाँ पे देख सकते हैं अब यहाँ पे एरो देखने को मिलेगा देख सकते हैं इस ट्रैप से आपको देखने को मिलेगा जब बैक अप हमारा स्टार्ट रहेगा तो तो इस ट्रैप से आप सैटिंग कर लिजेगा बैक अप की और यहाँ पे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपका connectivity है वाइफाई से connect रहेगा या फिर mobile से connect होगा जैसे इंटरनेट से connect होगा यह आपका backup बना start हो जागा तो इस step से setting कर लीजेगा चलिए मिलते हैं आपको एक next video में तब तक के लिए नमस्षकार